Welcome to ROSHI HAYAT kitchen. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे MangoDalgona MilkShake। जी हाँ, Dalgona कॉफ़ी तो आपने पी ही होगी, लेकिन आज हम बनाएंगे इसका MilkShake भी, जो कि बहुत ही मज़े का बनता है। और जब आप इसको किसी के सामने सर्व करेंगे तो वो सोचता रह जाएगा कि ये आपने कैसे बनाया होगा, क्योंकि और इसको बनाना है बेहद आसान। तो चलिए MangoDalgona MilkShake बनाना हम स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने ले लिया है एक आम लिया है, मैंने बड़े साइज़ का आम लिया है और इसको मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। वॉश करने के बाद में अब हम इसको छील लेंगे और छीलने के बाद में इसको हम छोटे-छोटे पीसेस में इसको कट कर लेंगे। और ये देखिए, मैंने आम के पीसेस को इस तरह से कट कर लिया है और इसकी जो गुठली थी उसको मैंने फेंक दिया है। अब इसको, इसकी हमें प्यूरी बनानी है। तो इसके लिए ले लिया है मैंने मिक्सी का एक जार ले लिया है और जितने भी आम के क्यूब्स थे इसको हमने मिक्सी के जार में डाल देंगे। और अब मैं यहाँ पे डालूंगी दो बड़े चम्मच चीनी के डालूंगी। अगर आपका आम बहुत ज़्यादा मीठा है तो इसको आप स्किप भी कर सकते हैं चीनी को, लेकिन अगर थोड़े से खट्टेपन पे है तो आप चीनी को ज़रूर इसमें यूज़ कीजिए। मेरा आम थोड़े से खट्टेपन पे था तो मैंने इसका चीनी का यूज़ किया है। और ये देखिए, इसकी प्यूरी बन के तैयार हो गई है। मैंने इसमें किसी भी तरह का कोई भी पानी का या दूध का यूज़ नहीं किया है। और अब इसको प्यूरी को हमने निकाल लिया है एक बोल के अंदर और ये मैंगो प्यूरी हमारी रेडी है। अब हम करते हैं Dalgona की तैयारी। तो उसके लिए मैंने ले लिया है एक बड़ा सा मैंने बोल लिया है और इसमें हम डालेंगे फ्रेश क्रीम। मैं यूज़ करूँगी हंड्रेड एम एल। अगर आपके पास हैवी क्रीम है या विपिंग क्रीम है तो आप यहाँ पर उसका भी यूज़ कर सकते हैं। और ये बहुत ही ज़्यादा चिल्ड है एकदम, मैंने इसको फ्रीज़र में रख दिया था जिससे बहुत ज़्यादा ठंडी हो गई है। और साथ ही जो, इसका मैंने बोल यूज़ किया है ये भी एकदम चिल्ड है। तो जब दोनों चीज़ें एकदम से ठंडी होती हैं तभी हमारी क्रीम बहुत अच्छे से विप्ड होती है। और इसको अब हम विप करेंगे। मैं इसको इलेक्ट्रिक बीटर से बीट कर रही हूँ, और लेकिन अगर आप चाहें तो उसको जो हैंड विस्कर होता है ना उससे भी आप इसको इस तरह से कर सकते हैं। और अगर आप चाहें तो इसको फोक से भी कर सकते हैं, लेकिन उसमें टाइम थोड़ा सा ज़्यादा लगेगा। और ये देखिए, इसमें स्टिफ पीक्स बनना स्टार्ट हो गए हैं, लेकिन अभी इसको हमें थोड़ा सा और विप करना है। जिस इसको विप करने में तकरीबन आठ से दस मिनट का वक्त लगता है। और ये देखिए, इस ये अच्छे से विप्ड होके हो गई है क्रीम हमारे। आप देख रहे हैं क्वांटिटी की डबल भी हो गई है ये। अब इसमें जो हमने मैंगो प्यूरी बनाई थी ना वो हम इसके अंदर ऐड कर देंगे और इसको एक बार फिर हम इस तरह से मिक्स करेंगे। एक बार हम चला देंगे इसमें जितनी, क्योंकि जितनी भी ये मैंगो प्यूरी हमने डाली है ना, ये क्रीम के अंदर बहुत ही अच्छे से मिक्स हो जाएगी।
और ये देखिए अब हम करते हैं इसको, इसकी तैयारी। तो उसके लिए मैंने ले लिया है, एक गिलास लिया है हमने और उसके अंदर हम डाल देंगे आइस क्यूब्स। और अब यहाँ पर हम डालेंगे दूध डालेंगे, जिसे मैंने नॉर्मली गर्म बॉईल करने के बाद में एकदम ठंडा कर लिया था। और इसमें मैंने डाल दिया है एक चम्मच मैंने चीनी का यूज़ किया है। अगर आप चाहें तो इसको, इस चीनी को स्किप भी कर सकते हैं या इसको अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग चीनी की क्वांटिटी को आप घटा या बढ़ा भी सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर आधा कप दूध लिया है और अब इसमें हमने डाल दिया है जो हमने Dalgona क्रीम बनाई थी ना, उसको हमने इसके अंदर डाल दिया है इस तरह से। और अब इसको हम थोड़ा सा डेकोरेट करेंगे, जिससे में मैंने डाल दिए हैं मैंगो के जो थोड़े से मैंने क्यूब्स उठा लिए थे वो डाल देंगे। और इसमें डाल देंगे थोड़े से पिस्ते, जिसको मैंने इस तरह से बारीक बिल्कुल कट कर लिया है, एकदम पाउडर फॉर्म में थोड़ा सा बना लिया है इसे। तो देखो पिस्ते को हमने इसके अंदर डाल दिया है गार्निशिंग में। आप चाहें तो अपनी किसी भी पसंद की चीज़ से इसको गार्निश कर सकते हैं, किसी भी ड्राई फ्रूट से आप इसको गार्निश कर दीजिए। और अब इसमें मैं डाल दूँगी थोड़ी सी टूटी फ्रूटी डालूँगी। और ये देखिए देखने में कितना ज़बरदस्त लग रहा है ये MangoDalgona MilkShake, बहुत ही ज़बरदस्त है। और टूटी फ्रूटी डालने से तो ये और भी ज़्यादा टेम्पटिंग लगने लगा है। बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी है ये। और जब आप इसको एक बार बनाएंगे, किसी के भी सामने सर्व करेंगे तो वो आपका फ़ैन हो जाएगा। बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही माउथ वाटरिंग रेसिपी है। तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिए। इस गर्मियों में ठंडा ठंडा dalgona MilkShake आपको बहुत पसंद आएगा। और जब मेरी वीडियो आपको पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे वीडियो के नीचे जो थम्स अप का बटन है उस पर क्लिक कीजिए। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो साथ वाला रेड बटन दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। अपना के साथ ही बेल आइकन के बटन पर भी क्लिक कीजिए। ऐसा करने से मेरे वीडियो से रिलेटेड जो भी नोटिफिकेशन है वो सबसे पहले आपको मिलेगा। और ये बिल्कुल फ्री है। मेरे वीडियो को अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें। दुआओं में याद रखें। Thank you for watching my video. अल्लाह हाफिज़।